Devil in a red dress. Call 911, I'm a killer. You know I hate to confess.
नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है Gaadi Start की एक और नई वीडियो में। और आज के इस वीडियो में हम review करेंगे KTM RC 390 को। और अभी हाल ही में KTM ने इस बाइक को अपडेट किया है, तो चले गए जानते हैं हमें इस बाइक में क्या फीचर मिलते हैं, क्या भी इस बाइक के इंडिया के अंदर एक्स प्राइस चल रहा है। और अगर आपको ये वाली बाइक ईएमआई पर परचेज करनी हो तो आपको मिनिमम इस बाइक के लिए कितनी डाउन पेमेंट करनी पड़ेगी और फिर उसके बाद आपको कितनी मंथली ईएमआई इस बाइक की पे करनी पड़ सकती है। तो ये वाली वीडियो गाइस काफी ज्यादा इन्फॉर्मेटिव होने वाली है। तो गाइज अगर आप चैनल पर नए हैं तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को लाइक करना और इस चैनल को सब्सक्राइब करना। तो चले गाइस अब बिना आपका समय गवाए वीडियो करते हैं जल्दी से शुरू। तो यहाँ पर कुछ ऐसी लुक्स है KTM RC 390 की। और यहाँ पर ये वाली जो बाइक है वो इंडियन मार्केट में दो कलर में अवेलेबल है। जो पहला कलर है वो है इलेक्ट्रॉनिक ऑरेंज और सेकंड कलर है फैक्ट्री रेसिंग ब्लू। और आज के इस वीडियो में हम review करने वाले हैं फैक्ट्री रेसिंग ब्लू कलर का। तो यहाँ पर गाइस आपको कुछ इस तरह की की इस बाइक की देखने को मिल जाती है। और यहाँ पर आपको उस बाइक के फ्रंट में काफी स्टाइलिश एलईडी हेडलाइट देखने को मिलती है। और यहाँ पर गाइस आपको हेडलाइट के साथ में इस बाइक के डीआरएल लाइट देखने को मिलते हैं। और यहाँ पर आपको बॉडी के फ्रंट में ही बॉडी इंटीग्रेटेड इंडिकेटर इस बाइक के देखने को मिल जाते हैं। बाकी यहाँ पर जो इस बाइक का फ्रंट लुक है गाइस वो काफी शानदार है। और यहाँ पर आपको काफी एरोडायनेमिक डिजाइन इस बाइक का फ्रंट से देखने को मिल जाता है। और यहाँ पर ये जो new KTM RC 390 है वो पहले से काफी बढ़िया top speed गेन कर लेती है। और यहाँ पर बात करें इस बाइक की साइड प्रोफाइल के बारे में तो कुछ इस तरह की इस बाइक की साइड प्रोफाइल है। और यहाँ पर बात करें इस बाइक के रियर के बारे में तो यहाँ पर गाइस आपको उस बाइक के रियर में कुछ इस तरह की एलईडी टेल लाइट देखने को मिल जाती है। और यहाँ पर आपको उस बाइक के रियर में कुछ इस तरह के एलईडी इंडिकेटर देखने को मिलते हैं। और यहाँ पर गाइस आपको उस बाइक का लुक कैसे लग रहे हैं ये तो आपको हमें प्लीज comment करके बताना है। बात करते हैं इस बाइक के इंजन के बारे में तो आपको उस बाइक में 373.2 सीसी single cylinder four stroke liquid cooled engine देखने को मिलता है। और आपको इस इंजन से 43.5 पीएस की मैक्सिमम पावर देखने को मिलती है, वो भी 9000 आरपीएम पर। और यहाँ पर आपको उस बाइक से 37 न्यूटन मीटर का मैक्सिमम टॉर्क देखने को मिलता है, वो भी 7000 आरपीएम पर। और यहाँ पर गाइस आपको उस बाइक के अंदर 6 स्पीड गियर बॉक्स देखने को मिलता है। 13.7 लीटर का आपको उस बाइक के अंदर फ्यूल टैंक देखने को मिलता है। इसके अलावा यहाँ पर आपको उस बाइक के अंदर 1.5 लीटर रिजर्व फ्यूल स्पेस देखने को मिलती है। और यहाँ पर 172 केजी का इस बाइक का कर्व वेट है। और यहाँ पर बात करते हैं इस बाइक की माइलेज फिगर के बारे में तो यहाँ पर आप इस बाइक से 25 किलोमीटर पर लीटर के आसपास की जो माइलेज है वो आसानी से गेन कर लेंगे। और किसी भी बाइक से माइलेज निकालना वो गाइस आपकी राइडिंग कंडीशन के ऊपर डिपेंड करता है। और यहाँ पर बात करते हैं इस बाइक के top speed के बारे में तो ये वाली जो बाइक है वो आसानी से 170 प्लस किलोमीटर पर आवर के आसपास की मैक्सिमम top speed को टच कर लेती है।
और इसके अलावा आपको उस बाइक के अंदर कुछ इस तरह का exhaust देखने को मिलता है। तो चलेगा एक बार इस बाइक के exhaust नोट को सुन के देखते हैं और चेक करते हैं कि इस बाइक के exhaust नोट में कितना दम है। तो गाइस आप बेहतर एक्सपीरियंस के लिए अपने हेडफोन का यूज़ कर सकते हो। तो गाइस आपको उस बाइक का exhaust कैसा लगा, ये चीज आपको हमें जरूर comment करके बतानी है। यहाँ पर बात करते हैं इस बाइक के फ्रेम के बारे में। तो इस बाइक का जो फ्रेम है वो स्टील ट्रेलिस फ्रेम डिजाइन के ऊपर बेस्ड है और यहाँ पर आपको उस बाइक के फ्रंट में डब्ल्यू पी अपेक्स के यूएसडी फॉक्स सस्पेंशन देखने को मिलते हैं और आपको उस बाइक के रियर में ten step adjustable W P Apex के मोनोशॉक सस्पेंशन देखने को मिल जाते हैं। इसके अलावा जो इस बाइक के हैंडल बार है गाइस वो आपको एडजस्टेबल देखने को मिलते हैं, तो आप अपने कंफर्ट के हिसाब से इस बाइक के हैंडल बार को एडजस्ट कर सकते हैं। यहाँ पर बात करते हैं ब्रेक सेटअप के बारे में, तो आपको उस बाइक के फ्रंट में 320 mm की फ्रंट में डिस्क ब्रेक देखने को मिलती है और आपको उस बाइक की रियर में 230 mm की रियर में डिस्क ब्रेक देखने को मिल जाती है। और यहाँ पर बात करते हैं इस बाइक के कुछ की फीचर के बारे में, तो यहाँ पर गाइस आपको उस बाइक के अंदर traction control, quick shifter, cornering ABS, dual channel ABS और ऐसे कई सारे फीचर आपको उस बाइक के अंदर देखने को मिल जाते हैं। और यहाँ पर बात करते हैं इस बाइक के टायर साइज के बारे में, तो यहाँ पर आपको उस बाइक के फ्रंट में 110 mm सेक्शन का टायर देखने को मिलता है और आपको उस बाइक के रियर में 150 mm सेक्शन का टायर देखने को मिलता है। और यहाँ पर आपको फ्रंट और रियर में 17 इंचेस के व्हील इस बाइक में देखने को मिलते हैं। और यहाँ पर गाइस आपको कुछ इस तरह के फाइव स्पोक अलॉय इस बाइक के फ्रंट और रियर में देखने को मिलते हैं। इसके अलावा गाइस अगर बात करें सीटिंग कंफर्ट के बारे में, तो यहाँ पर आपको 824 mm की सीट हाइट इस बाइक की देखने को मिलती है। इसके अलावा जो उस बाइक की सीट है गाइस वो पहले से काफी कंफर्टेबल हो चुकी है बोथ राइडर और पिलियन के लिए। और यहाँ पर जो सीट का सरफेस है वो नॉन स्लिप है और यहाँ पर काफी प्रीमियम मटेरियल का यूज किया गया है सीट को बनाने के लिए। और यहाँ पर बात की जाए इस बाइक की ग्राउंड क्लियरेंस के बारे में, तो इस बाइक की 158 mm की ग्राउंड क्लियरेंस होने वाली है। और यहाँ पर बात करते हैं कंसोल के बारे में, तो यहाँ पर आपको कुछ इस तरह का टीएफटी कंसोल इस बाइक में देखने को मिलता है। और यहाँ पर KTM Duke 390 में और KTM RC 390 में जो कंसोल है वो बिल्कुल सेम है। और यहाँ पर आपको उस कंसोल के अंदर गाइस काफी सारे फीचर देखने को मिलते हैं, like speed, time, side stand, engine cut off, RPM और ऐसी ढेरों सारी इंफॉर्मेशन आपको इस कंसोल के अंदर देखने को मिल जाती है। बाकी जो उस बाइक का कंसोल है गाइस वो काफी एडवांस है और आपको उस बाइक का कंसोल कैसा लग रहा है ये चीज आपको हमें जरूर comment करके बतानी है। इसके अलावा अगर बात करते हैं इस बाइक के हैंडल बार के ऊपर स्विच की, तो कुछ इस तरह के आपको उस बाइक के हैंडल बार के ऊपर स्विच देखने को मिलते हैं।
It's not a game, it's a rage thing.
और यहाँ पर गाइस अगर आपको ये वाली बाइक ईएमआई पर परचेज करनी है तो आपको उस बाइक के लिए कम से कम सत्तर हजार रुपए के आसपास की तो डाउन पेमेंट करनी पड़ेगी। और अगर आप इतना कर देते हैं, जो पर मंथ ईएमआई बनेगी वो बनेगी टेन थाउजेंड फाइव हंड्रेड के आसपास, वो भी अगले छत्तीस महीनों के लिए। और यहाँ पर ये वाली जो बाइक है वो आपको ऑन रोड लगभग थ्री लाख सेवेंटी थाउजेंड के आसपास की पड़ती है। और ये जो On-Road Price है वो guys state to state vary करता है। तो अगर आप इस बाइक को कैश पे परचेज करना चाहते हो तो आप थ्री लाख सेवेंटी थाउजेंड की पेमेंट करके इस बाइक को परचेज कर सकते हो। इसके अलावा ये वाली बाइक किसकी किसकी फेवरेट है तो ये तो आपको हमें जरूर comment करके बताना है। और यहाँ पर गाइस अगर आपका इस बाइक के रिगार्डिंग कोई भी क्वेश्चन हो तो वो आप मुझसे comment करके पूछ सकते हो, मैं आपका तभी रिप्लाई कर दूंगा। और गाइस अगर आपको ये वाली वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर लाइक करना और इस चैनल को सब्सक्राइब करना। तो चलिए गाइस अब आपसे बहुत ही जल्द मिलेंगे नई वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।